दोस्तों Bihar Daroga से रिलेटेड जो केस कोर्ट में चल रही थी, उससे रिलेटेड बहुत ही बड़ा न्यूज़ आ रहा है और इसका फैसला बहुत जल्द हो जाएगा। तो बहुत सारे दोस्त मुझे कमेंट में वीडियो जो मैं अपलोड करता था उसके कमेंट में बार बार कमेंट करके कहते थे कि आज का क्या हुआ, आज का क्या हुआ। तो आपको बता दूँ कि सारी सुनवाई शुरू हो चुकी है और अगर आप देखना चाहें तो वो कहाँ से आप और कैसे दे सकते हैं और क्या हुआ है और क्या बड़ा न्यूज़ आ रहा है नया Bihar Daroga, नया अपडेट हाईकोर्ट में जो केस चल रहा था उसका। तो सबसे पहले हम पटना हाई कोर्ट का, पटना हाई कोर्ट का वेबसाइट ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे पटना हाई कोर्ट आ गया, इसे सर्च कर लेते हैं और आप लोग भी कर सकते हैं और आप खुद से भी चेक कर सकते हैं। यहाँ देखिए पटना हाई कोर्ट का आ गया, इसे क्लिक कर देते हैं और क्लिक करके यहाँ पे जो भी ऑप्शन आएगा उस ऑप्शन को मैं ले जाऊँगा। तो आप देख लीजिए कि ये खुल चुका है। अब यहाँ पे आ जाइए आप, यहाँ पे आया केस स्टेटस, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये केस स्टेटस लिखा हुआ है, इसे क्लिक करना है। तो यहाँ पे हम क्लिक कर दिए हैं केस स्टेटस। यहाँ पे आइए आप टोकन नंबर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप सिविल केस है तो सिविल केस में जाइएगा, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा आप civil writ C W J C. इसको सेलेक्ट करने के बाद केस नंबर, केस नंबर आप डालिएगा, यहाँ पे फिलअप कीजिएगा सत्रह तीन सौ दो, सत्रह तीन सौ दो, ओके, सत्रह तीन सौ दो, सत्रह तीन सौ दो कर दिए। यहाँ पे फिर ईयर आप डाल दीजिए दो हज़ार अट्ठारह और उसके बाद सर्च का बटन क्लिक कर दीजिए। सर्च का बटन क्लिक करने के बाद आपका पूरा डिटेल्स शुरू से लेके लास्ट तक और क्या है करंट स्टेटस, तो करंट स्टेटस बहुत बड़ा करंट स्टेटस है और आपका सुनवाई पूरी हो चुकी है और ऑर्डर जो है रिजर्व देख लीजिए यहाँ पे पूरा खुल गया है। प्रेजेंट स्टेटस आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो है केस नंबर यहाँ पे दे दिया गया है और डेट ऑफ फीलिंग जो था 23 अगस्त को था और रजिस्ट्रेशन डेट 28 अगस्त 2018 को हुआ था। पिटिशनर एडवोकेट हैं दीपक कुमार, रिस्पोंडेंट एडवोकेट है एमडी नदीम सिराज। फिलहाल यहाँ पे दिखा रहा है प्रेजेंट स्टेटस पेंडिंग क्योंकि अभी फाइनल जजमेंट नहीं आया है। यहाँ पे जो है करंट पोजीशन, यहाँ पे देखिए करंट पोजीशन है ऑर्डर रिजर्व्ड। इसका मतलब ये हुआ कि जज ने सुनवाई पूरी कर ली है और जो ऑर्डर है, जो जजमेंट है, उसे संरक्षित मतलब रक्षित रख लिए हैं। अब वो सुनवाई उनका केवल देना है, सुनवाई पूरी हो चुका है, अब बस केवल जजमेंट देना बाकी है।
तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरे पिटिशनर के नेम है, लोगों ने बहुत भारी संख्या में पिटिशनर बने हैं और आप देख सकते हैं कि टोटल कितना पिटिशनर गया है। टोटल मैं दिखा देता हूँ आपको, ये सब पिटिशनर हैं और अपना रोल नंबर वगैरह सब कुछ दिए हुए हैं, एड्रेस भी उनका सब कोरस्पॉन्डिंग दिखा रहा है। तो टोटल यहाँ भारी संख्या में पिटिशनर बने हैं, टोटल एक सौ पंचानवे लोग, टोटल एक सौ पंचानवे लोग पिटिशनर बने हैं। और यहाँ पर रिस्पोंडेंट नेम हो गया है। अब देखिए, अब जो नया जो डेट चल रहा है वो देखिए, यहाँ पे जो ये है केस प्रोसीडिंग्स हिस्ट्री। यहाँ पे देखिए पहला सुनवाई आपका तेरह सितंबर को हुआ था, एक्शन एडजर्न मतलब आगे की सुनवाई अट्ठारह डेट अट्ठारह सितंबर फिर डेट तय किया गया। उसके बाद फिर एडजर्न हुआ, फिर उन्नीस सितंबर को सुनवाई हुआ, फिर एडजर्न हुआ कोर्ट, फिर बीस सितंबर को सुनवाई हुआ और उसको फिर कैरी फॉरवर्ड कर दिया गया, यानी कि बीस सितंबर को एडजर्न हुआ और उन्नीस सितंबर और फिर और यहाँ पे देखिए एडजर्न फिर चौबीस सितंबर के लिए किया गया। और चौबीस सितंबर के डेट में देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं चौबीस सितंबर के डेट में ऑर्डर रिजर्व, यानी कि यहाँ पे फिर कोई नेक्स्ट डेट नहीं क्योंकि ऑर्डर रिजर्व हो गया है, सुनवाई पूरी हो चुकी है, अब केवल जज को फैसला देना बाकी रह गया है। तो जब जज फाइनल फैसला दे देंगे तो आप सबसे लास्ट में जाइएगा और यहाँ पे आपका जजमेंट पे वो आपका लास्ट फैसला निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों ये हो गया तरीका चेक करने का। बहुत सारे लोग पूछते रहते थे बार-बार, तो मैं उनके सुविधा को ख्याल रखते हुए ये प्रोसेस बता दिया हूँ कि कहाँ से आप फाइंड कर सकते हैं, पूरा डिटेल्स चेक कर सकते हैं। कोई ज़रूरत नहीं है आपको इधर उधर भटकना, आप इस प्रोसेस को देख लीजिए, ईजिली है, बहुत ईजिली सारा कुछ मैंने बता दिया है कि कैसे फिलअप करके आप इसे ओपन कर सकते हैं। और बहुत जल्द इसका उम्मीद करता हूं मैं कि एक सप्ताह के अंदर जज फैसला सुना देंगे और आप लोग निश्चिंत रहें, कुछ हद तक फैसला आपके हक में जाएगी ज़रूर। तो इस वीडियो को बहुत से बहुत शेयर करें अपने दोस्तों के बीच जो बिहार दरोगा से रिलेटेड थे, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पे और भी बहुत अच्छी अच्छी आप लोगों की पसंद की, आप लोग जिससे में आपकी रुचि है उस तरह का मैं वीडियो अपलोड करूंगा और आपको तरह तरह की नई जानकारियां भी दूंगा आपके कैरियर से रिलेटेड। तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और लोगों में शेयर करें ये वीडियो, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैसला है आज के डेट में। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन पे ज़रूर क्लिक कर दें। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।